हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आपको और आपके परिवार को हमारी ओर से दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं। देखिए, दिवाली आने वाली है और दिवाली के पहले छोटी दिवाली यानी नरक चतुर्दशी और धनतेरस आती है। और धनतेरस या नरक चतुर्दशी पर हमें yam ka Diya बनाना होता है, उसका पूजन करना होता है। देखिए, वैसे तो ये जो yam ka Diya होता है इसे पाँच दिन निकालने के नियम हैं, पाँच दिन निकाला जाता है। छोटी दिवाली पर, धनतेरस पर और दीपावली पर, दूज पर, गोवर्धन पर। पर आज की बिजी लाइफ में, बिजी शेड्यूल में लोग बाग इसे एक ही दिन निकालते हैं, या तो धनतेरस पर या नरक चतुर्दशी पर। तो ऐसे में यम दीपक जलाने के, रखने के कुछ नियम होते हैं। तो इस वीडियो में ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिएगा संपूर्ण जानकारी के लिए। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए, ये जो yam ka Diya होता है ये किसी किसी के यहाँ तो नरक चतुर्दशी पर जलाया जाता है और किसी किसी के यहाँ धनतेरस पर। तो आपके यहाँ जैसी परंपरा हो आप वैसे कर लें। और जहाँ पर भी आपने धनतेरस का या नरक चतुर्दशी का पूजन किया है वहीं सामने आप ज़मीन पर भी ऐसे लीप सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको हल्दी से लीप कर दिखा रही हूँ। आपको अगर गाय का गोबर मिल जाता है तो आप उससे लीप लें, या तुलसा जी की मिट्टी से, जो गमले की मिट्टी है उससे भी आप लीप सकते हैं। और इस तरह से आटे से फिर स्वास्तिक बना लें। देखिए, जहाँ पर भी आप दीपक प्रज्वलित करें, दीपक बनाएं, उसके पहले इस तरह से लीप कर शुद्ध जरूर कर लें और स्वास्तिक जरूर बना लें। और उसके बाद ये देखिए, आप गेहूँ भी ले सकते हैं और चावल भी ले सकते हैं। कुछ इतना लें कि एक व्यक्ति का एक समय का भोजन हो जाए, आप जिसे भी दान करें। फिर इस तरह से देखिए प्लेट पर आपको रख लेना है। ध्यान रखिए, यम का जो दीपक होता है उसको इस तरह से अनाज के ऊपर रखा जाता है। आप इस तरह से सराई भी ले सकते हैं या चौमुखा दिया आप आटे से भी बना सकते हैं। और अगर आपके यहाँ मिट्टी का दिया चौमुखा जलाया जाता है तो आप वो ले लें। यहाँ पर हमारे यहाँ आटे का दिया जलाया जाता है तो वो मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ किस प्रकार से बनाया जाता है ये दिया। इस तरह से चौकोर आकार देते हुए आपको ये दिया बना लेना है। देखिए, जो yam ka Deepak होता है वो जिस घर में भी जलाया जाता है वहाँ पर अकाल मृत्यु का किसी व्यक्ति को, जो परिवारीजन है, परिवार में किसी को भी अकाल मृत्यु का भय नहीं होता है। इस तरह से देखिए, फिर इस दिए को हमें इस अनाज के ऊपर इस तरह से रख लेना है। और इसमें जो दिए में बत्तियां लगाई जाती हैं वो कच्ची रुई की लगाई जाती हैं और तेल का दिया बनाया जाता है। इस तरह से एक ही आकार की आपको बत्तियां तैयार कर लेनी है चार, और फिर इस तरह से देखिए व्यवस्थित कर दें इन्हें आप। इसके बाद इस दिए में आप या तो तिल का तेल डालें या सरसों का। वैसे मोस्टली सरसों के तेल का ही बनाया जाता है ये दिया। अगर आपके यहाँ तिल का तेल का बनता है तो आप तिल का तेल डाल लें। यहाँ मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। और फिर इसके बाद देखिए पूरा ऊपर तक आप दिए को भर दें और इस तरह से बातियों को भिगो दें, जिससे बातियाँ जलने में आसानी रहेगी।
इसके बाद इस दीपक में हमें इस तरह का एक रुपये का सिक्का डाल देना है और फिर इसके बाद इस तरह से कौड़ी रख देनी है। ये दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं डालनी। और इसके बाद दीपक प्रज्वलित कर लें आप। और दीपक प्रज्वलित करने के बाद ही हमें दीपक का पूजन करना है। और इसमें काले तिल भी डाले जाते हैं, तो यहाँ मैं डाल रही हूँ। और पूजन कर दें हल्दी कुमकुम से, फूलों से, जो फूल हो आपके पास आप उससे पूजन कर दें। और इसमें दीपक में खीलें भी डाली जाती हैं, क्योंकि दिवाली का जो समय होता है उसमें खील का भी विशेष महत्व होता है। और इस तरह से देखिए बताशे का भोग लगा देंगे हम। और आपके घर में जितने भी मेंबर्स हों वो एक एक फेरी देते हुए इस तरह से अपने नाम का एक एक सिक्का निकालते जाएं। जितने भी मेंबर्स हैं वो सभी एक एक फेरी दें। और इसके बाद एक फेरी आप लड्डू गोपाल के नाम से भी ज़रूर दें। अगर आपके घर में लड्डू गोपाल की सेवा की जाती है तो आप उनके नाम से भी एक फेरी ज़रूर दे दें। इसके बाद देखिए इस प्रकार से आप जल ले लें और इस तरह से हाथ में ले लें उसे और दीपक के आसपास चारों ओर तीन बार आपको घुमाकर दीपक का शीतलीकरण जो है वो ज़रूर कर लें। इसके बाद यम दीपक से प्रार्थना करें कि हमारे परिवार में अगर किसी पर भी चारों दिशाओं में से कहीं से भी विपत्ति आ रही है तो उसका आप हरण करें। और ये दीपक आप फिर इस प्रकार से देखिए उठाकर आपको अपना जो एंट्रेंस गेट है यानी जो मुख्य द्वार है उसके बाहर साइड रखना है। और अगर आपका मुख्य द्वार दक्षिण दिशा पे पड़ रहा है तब तो आप चौमुखा दिया रखें, और अगर आपका द्वार जो है मेन गेट है वो दक्षिण दिशा में नहीं है तब आप एक बत्ती का दिया बनाएं और उसकी जो लौ है बत्ती की वो दक्षिण दिशा की ओर रखें। और इस दिए को रखने के बाद आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है। और इस दिए को जो है रात को सोते समय घर की स्त्रियां रखती हैं, तो इस चीज़ का भी आप विशेष ध्यान दें। इसके बाद सुबह पे जब ये दीपक ठंडा हो जाए तब आपको ये जो कौड़ी है दीपक में से वो निकाल लेनी है और अपनी अलमारी में या तिजोरी में इस कौड़ी को रख लें आप, अगले साल फिर काम आएगी। और ये जो सिक्का है इस सिक्के को आपको जो फेरी लगा फेरी दी है आपके परिवारीजनों ने, उन्हीं सिक्कों के साथ इस सिक्के को भी आप ये जो अनाज है उसके साथ दान कर दें। और ये जो दीपक है उस दीपक को आप छत पर डाल दें, चिड़ियाँ वगैरह चुन लेंगी। या फिर आप इस दीपक को पार्क में भी रख सकते हैं जहाँ चींटियाँ वगैरह ज़्यादा हों। ध्यान रखें दीपक को ऐसी जगह रखें जहाँ साफ़ सुथरी हो जगह। आई होप वीडियो आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगा हो। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इसे लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.